नमस्कार, मैं नीता देवलिया उत्राकन मुक्तु शुधाले योगली भाग से पुनहां आपका स्वागत करती हूँ आज कुम्भक के अभ्यास में हत्पदी पिगमर गाने हम जो अभ्यास करने जा रहे हैं आज की वीडियो में मुच्छा प्राणयांका बारण वविधी बताई जाएगी तर प्रश्चा जो अगली वीडियो आप तक पहुँचेगी वह प्लावनी का अभ्यास है प्लावनी कुम्भक का परन्तु इससे पूलों में आपको नितेश देना चाहूँगी कि आप अभ्यास को स्वयम करने का प्रयास ना करें क्योंकि यह उचिसतर आख्यास है कोण रूप से सद जाए कभ औहा अभ्यास आपके चित्त को आपके मन को अंतरमुखी बनाता है वस साथना की उचिसतर आप्रभाव इसमें देखने को मिलते हैं जिनका वड़न हप्रतितिका में किया गया है तो आएगी अब भंधिधी एक बार जानने कि मुर्चा प्रणयाम किस प्रकार करते हैं जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है इस अभ्यास से मुर्चा का आभास होने लगता है तो जब भी आभ्यास करते हैं इससे अधिक नहीं किया इसी प्रकार आप जालंदर बंद के साथी सौश छोड़ेंगे जिसका आपके शरी पर नेगेटिव पेशर प्रताँ है आप वहां स्वतह मेहसूस करेंगे जब पूरी सौश छोड़ेंगे तो आप सामाई इस्थीति में लौटिंगे पुनार स्वास भरींगे और जालंदर बढ़ने के साथ आप फिर प्रकार क्रम जो है इसके आगे बढ़ने जाते हैं तो आईए अभियास्त पार कर लें और बढ़ने के बाद स्वास बहते हैं जानदर बन के करम जो है जानाश चोरने के बाद स्वास भरते वे जालंदर बंद खटाएंगे इसी महीं अभ्यास बढ़ते जाते हैं ध्यान रहें इस अभ्यास को करते हुए जब आप जालंदर बंद के साथ स्वास शोड़ते हैं तो बहुत असहिश्टा भी महसूस होती है परन्तु शारिदिक अभमानतिक अभ्यास में जिसके प्रभाव उन पर ध्यान बिलिद करते वे अभ्यास किया जाता है जैसा कि आपको मैं पहले ही बता चुकी है इस अभ्यास को आप घर पर बैटने ना करें किसी कुशर गुरू की मार्विश्टेशन में ही करें यह अभ्य इसके अभ्यास के आपको कोशिश भी नहीं करनी है क्योंकि जालंदर्वन के साथ जब आप स्वांस चोड़ेंगे तो काफी अस्याश्टम नैसे तुक्त होगी इसके पूर रुप सा अध्यात्मिक लाव है कुंभक्त में अभ्यस्थ होने के बाद ही इसके सीधे लाव्त कर सकते हैं जो हमारे ज्यक्तितों को हमारी मन को अंदर मुखी करता है यह अध्यास अध्यात्मिक शक्ति के लिए काफी अच्छा ज्यास है